Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। आज मैं आपके लिए class 11th की वितान बुक का चौथा Chapter bhartiya kalaye लेकर आई हूं। bhartiya kalaye, हमारे भारत में किस किस तरह की कलाएं हैं, क्या क्या है, इस पाठ के अंदर हमारे सामने रखा गया है। इस पाठ के माध्यम से भारत में एक ही कला को हर जगह पर कैसे कैसे नामों से, अलग अलग नामों से पुकारा जाता है। ये कलाएं पहले क्या थी प्राचीन काल में या प्रागैतिहासिक ऐतिहासिक काल में क्या थी, ये सभी चीजें इस का हमको पाठ में देखने को मिलेगी। चलिए ये पाठ शुरू करते हैं हम। सबसे पहले तो कलाओं की अपनी भाषा होती है। जैसे हम अपने आसपास के परिवेश, प्रकृति या भावों और विचारों को भाषा में व्यक्त करते हैं, वैसे ही चित्रकारी, संगीत या नृत्य के माध्यम से भी हम अपने आसपास और प्रकृति को अभिव्यक्त, अभिव्यक्त करते हैं। प्रकृति कैसी है, क्या है, किस समय की है, अगर हमारे आसपास चीजें जैसी घटित हो रही हैं, जो कुछ भी हो रहा है, वो सारा चीज चित्रकार हमेशा चित्रकारी में उतार देता है। मान लीजिए प्रकृति में कोई चीज घटित हुई है तो अगर आसपास राजनीतिक माहौल कुछ गर्म है तो कोई भी चीज हो, चित्रकार अपनी चित्रकारी को घटित हो रही आसपास की घटनाओं के ऊपर कर देता है। जो नर्तक होते हैं वो नृत्य के माम के आधार पर उस चीज को व्यक्त करते हैं। संगीतज्ञ में उस संग, उस समय की सारी चीज संगीत के माध्यम से व्यक्त होने लगती है। तो जो भी उस समय का माहौल होता है, परिदृश्य होता है, प्राकृतिक दृश्य होता है, जो भी परिस्थितियां होती हैं, वो उस समय के चित्रकार, संगीत और नृत्य में हमें देखने को मिलेंगी। हम जो कुछ देखते सुनते हैं उसे किसी न किसी रूप में नए नए तरीके से कहना या अभिव्यक्त करना चाहते हैं। समुद्र में उठती गिरती लहरों को देखकर चित्रकार उसे रंगों से सजाता है, चिड़िया की चहचहाट को गायक स्वरों से सजाता है, तो नृतक मन के भावों को विभिन्न मुद्राओं से सजाता है। कभी चित्रों में तो कभी गीतों में, कभी नृत्य में तो कभी संगीत में यह कहने सुनने की परंपरा सदियों से चली आ रही है और आज भी नए नए तरीकों से लगातार जारी है। तो चित्रकार जहां चीजों को चित्र के माध्यम से प्रस्तुत करता है, मतलब अगर उसने लहरों को देखा है तो वो रंगों के माध्यम से व्यक्त करेगा। चिड़ियों की चहचहाट संगीत के माध्यम से व्यक्त होगी और क्या होगा, नृतक मन के भावों को मुद्राओं से व्यक्त करता है, यानी कि जो भी नृत्य की मुद्राएं होती हैं वो उसके माध्यम से व्यक्त करता है। तो ये सारी चीजें बहुत समय से चली आ रही हैं। जो कोई भी हुनरमंद होता है वो इन सब चीजों को उभार ही देता है।
हमारा देश भारत उत्सव धर्मी है। उत्सव धर्मी मतलब यहाँ बहुत सारे उत्सव मनाए जाते हैं। अब इसको मनाने का कारण क्यों है? क्योंकि हमारा धर्म, हमारा देश धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है। यहाँ पर विभिन्न धर्मों का पालन किया जाता है। तो क्या होता है ऐसे कि हर धर्म के अपने अपने उत्सव होते हैं, इसीलिए यहाँ पर बहुत सारे उत्सव हो जाते हैं, इसलिए इसको धर्म उत्सवी भी भारत को बोला जाता है। विविधता हमारी पहचान है। विभिन्न संस्कृतियों, विभिन्न त्योहारों के साथ साथ विविध कलाएं भी हमारी अनूठी पहचान है। अब जितनी संस्कृतियां होंगी उतनी ही कलाएं होंगी। हर चीज विभिन्न है, संस्कृति विभिन्न है, धर्म जाति है, जातियां अलग, इतनी सारी सब कुछ है, तो उसी तरीके से कलाएं भी अलग-अलग होंगी। आपने देखा होगा कि भारत के अलग-अलग राज्यों में अपनी-अपनी विशिष्ट कलाएं हैं। आपने यह भी देखा होगा कि हमारी कलाओं को त्योहारों, उत्सवों में अलग नहीं किया जा सकता। तो हर राज्य में देखिए आप कोई ना कोई चीज फेमस होती है, चाहे वहां की कलाकारी हो, कढ़ाई हो, बुनाई हो, कोई भी क्राफ्ट वर्क हो, हर राज्य का अलग-अलग रहता है, ये हम सभी जानते हैं। अब इन कलाओं को हम अपने त्योहारों से अलग नहीं कर पाते, क्योंकि ये कलाएं ही हमारे त्योहारों का मेन बेस बन जाती हैं। ये कलाएं जन्मोत्सव से लेकर शादी ब्याह, पूजा तथा खेतीबाड़ी से भी जुड़ी हैं। तो अब ये जितनी भी कलाएं हैं आप देखेंगे हमें हर जगह पे देखने को मिलती है। जन्मोत्सव हो तो कोई गीत गाया जा सकता है, ऐसा गीत होगा। कहीं कभी वो उस वहां उस जगह का कोई ट्रेडिशनल डांस हो सकता है, या कोई चित्रकारी जैसे कि ऐपन है, रोली है, ये सब चीजें रंगोली वगैरह बनाई जाती हैं। तो ये चाहे आपका जन्मोत्सव हो, खेतीबाड़ी हो, शादी ब्याह हो, कोई भी उत्सव हो, जनेऊ संस्कार हो, कंछेदन हो, मुंडन हो, हर संस्कार में ये सारी चीजें हमें देखने को मिलेंगी। इन त्योहारों के साथ हमारी ये कलाएं जुड़ी ही रहती हैं। मनुष्य के जीवन से जुड़ी होने के कारण ही भारत की ये विशिष्ट कलाएं विरासत के प्रति हमें उत्साह और विश्वास से भर देती हैं। अब इतनी कलाएं जो हमको मिली हैं, अब ये एटेंडम तो हमारे सामने नहीं आई ना, ये हमें विरासत से मिली है, यानी कि बहुत समय पहले से ये ट्रेडिशन के रूप में चली आ रही हैं और आज हमें भी हमें प्राप्त हुई हैं। तो ये हमारे गौरव की बात है कि हमको इतनी अनमोल चीजें विरासत के रूप में मिली हुई हैं। क्या आपको यह नहीं लगता कि पर्वों, त्योहारों या फिर फसलों से कलाओं का जुड़ाव ही एक ओर इसे केवल मनोरंजन या अलंकरण होने से बचाता है, तो दूसरी ओर यही पहलू प्राचीन परंपराओं का सतत निरंतरता को बनाए रखता है। वास्तव में यही अतीत और वर्तमान के बीच जुड़ाव की कड़ी भी है।
अब प्राचीन समय से ये जो कलाएं चली आ रही हैं वो ये हमारी सभ्यता को बचा के रखी हैं, जो आज तक लेकर आ रही। अब यही चीजें क्या हैं, प्राचीन संस्कृति को वर्तमान स्थिति, वर्तमान पीढ़ी से जोड़ती है। हम वर्तमान पीढ़ी इस बात को, इन परंपराओं को, इन कलाओं के जरिए ही जान पाते हैं। भाई उस समय के लोग तो नहीं हमारे सामने हैं, मगर उनके द्वारा प्रस्तुत की गई ये कलाएं, संस्कृति, ये सभी हमें विरासत के रूप में मिली हैं। इसीलिए वो आधुनिक जो आपकी कहते हैं पुरानी पीढ़ी है, वो इस समय आधुनिक पीढ़ी को इसको विरासत के रूप में दे की गई है और आपस में इन दोनों पीढ़ियों को जोड़ के भी रखी हुई है। अगर हम आज भी पीछे मुड़कर देखें तो पाएंगे कि जनजातीय और लोक कला शैलियों के सभी रूपों में एक व्यवस्था भी दिखाई पड़ती है। अब देखिए क्या बोला, जनजातीय और लोक कला। जनजातीय क्या होते हैं, अलग अलग प्रांत में रहने वाले जो ट्राइबल्स लोग रहते हैं वो सभी जनजातीय के अंतर्गत आते हैं। तो उनकी अपनी अपनी लोक कलाएं होती हैं, हर जगह की अपनी अपनी लोक कलाएं होंगी। तो ये क्या होता है, इनकी शैलियों में व्यवस्था दिखाई पड़ती है, मतलब अरेंज रूप में ये सारी चीजें हमारे सामने आई हैं, जो आगे चल के शास्त्रीय कलाओं का आधार बनी। तो तब क्या था, अरेंज थी, व्यवस्थित थी, अनुशासित थी। तो यही सब क्या हुआ, शास्त्रीय कलाओं के भी रूप में आ गई। कारण क्यों हुआ शास्त्रीय कलाएं वह बहुत ही प्रेशियस रूप में हमारे सामने प्रस्तुत कर दी गई। एक बात ध्यान देने की है कि शुरुआती दौर में सभी कलाओं का संबंध लोक या समूह से ही था। अभी नहीं, बहुत पहले जब ये डेवलप हुई तो उस समय के लोगों, लोग जो वहां क्षेत्रीय लोग रहते थे और वहां के जो समूह रहते थे उन्हीं ने, क्यों? क्योंकि उन्होंने ही तो पैदा किया ना इस कला को। अब हमारे सामने ऐसे नहीं भाई, उन्होंने थोड़ा किया, फिर आगे वाली पीढ़ी ने और सुधारा, ऐसे सुधरते सुधरते चीजें हमारे सामने आई हैं आज। बाद में चल के जब इनका संबंध व्यवसाय से जुड़ा तो व्यक्तित्व केंद्रित होता चला गया। पहले तो भाई लोगों ने अपने मनोरंजन के रूप में इन संस्कृतियों और कलाओं को पैदा किया, लेकिन आगे फिर क्या हुआ, ये व्यवसाय बन गया। अब व्यवसाय बनने के कारण ये केंद्रित हो गया, मतलब जिस एरिया का था वहां पे उन लोगों ने आधिपत्य कर लिया, इसको और ज्यादा किसी और जगह बढ़ने नहीं दिया। समाव जो समूह थे जो बना रहे थे उन्होंने अपने बीच इसको केंद्रित कर लिया, बांध लिया, क्योंकि अगर ये चीज फैलती तो वो उनका व्यवसाय ज्यादा कारगर नहीं रह जाता, उनको इतना पैसा नहीं मिलता। मध्यकाल तक आते आते साहित्य, चित्र, संगीत, नृत्य कलाएं राजाओं और विभिन्न शासकों के संरक्षण में चली आई और धीरे धीरे शास्त्रीय नियमों में बंध गई। वे कलाकार को अपनी अभिरुचियों के रूप में कलाओं को सुव्यवस्थित और परिष्कृत करने के लिए प्रोत्साहित भी करते रहे।
अब क्या हुआ, मध्यकाल आते आते तक ये सारी कलाएं जो हैं वो राजाओं महाराजाओं के संरक्षण में आ गई, क्योंकि लोग जीविका के प्रति ज्यादा आसक्त तो होने लगे, जिसके कारण ये सभी जो हैं महंगे शौक बन गए। और ये महंगे शौक किन कौन लोग पालने लगे भाई, बहुत अच्छे अच्छे चित्रकारों को अपने यहाँ चित्रकारी के लिए लोग सम्मानित करते, पैसे मिलते, तो ये राजाओं महाराजाओं के पास जाते थे अपनी कला को निकालने के लिए राजाओं महाराजाओं। तो अब ये क्या हुआ, जब ये राजाओं महाराजाओं के संरक्षण में आ गई तो ये शास्त्रीय रूप में आ गई। अब शास्त्रीय रूप में आने का मतलब ये है कि उसे एक शास्त्र के रूप में मान्यता मिल गई। जैसे एक शास्त्र होता है, पहले तो वो टुकड़ों टुकड़ों में बटा रहता है, फिर ये इस एरिया का है, ये डेवलपमेंट किया है, ये हुआ है, तो उसे एक दर्जा मिल जाता है नाम के साथ में बंदा। फिर राजाओं ने इसे क्या किया, सुव्यवस्थित किया कि किस तरीके से यहाँ के कलाकार कार्य करेंगे, इनको कैसे चीजें मुहैया कराई जाएं ताकि ये चीज और ज्यादा डेवलप कर सके। तो राजाओं ने इस मामले में भी कार्य किया। इस तरह मंदिरों और महलों में विकसित होती हुई ये कलाएं शास्त्रीय स्वरूप ग्रहण करती गईं। गुप्त साम्राज्य में तो पराकाष्ठा पर पहुंच गई। राम मंदिरों में और राजाओं के महलों में ये अपना जो है विकास करने लगी। लेकिन जब गुप्त काल आया, यानी चंद्रगुप्त मौर्य के समय में, उस समय तक ये कलाएं अपनी पराकाष्ठा पे थी। मतलब उस समय, उस काल में कलाओं को बहुत ज्यादा उन्नति प्राप्त हुई, क्योंकि राजा बहुत ही ज्यादा इन सबको प्रोत्साहित करने वाला था। भरत मुनि के नाट्य शास्त्र में इसका शास्त्रीय स्वरूप बना तो कला के लिए अब तक का प्राप्त सबसे महत्वपूर्ण शास्त्र था। तो जहां हम देखते हैं कि भरत मुनि का नाट्य शास्त्र, इससे हमारे साहित्य में बहुत कुछ सीखने को। भरत मुनि का नाट्य शास्त्र के बारे में आपने सबसे पहले क्लास 10th में पढ़ा होगा कि रस का सबसे पहला पता हमें उन्हीं के नाट्य शास्त्र में चला था। तो वही नाट्य शास्त्र में आपने कलाओं को भी देखा, संगीत को भी देखा, नृत्य को भी देखा, इन सभी की चीजों के बारे में विस्तृत वर्णन उनके नाट्य शास्त्र के अंदर मिलता है। शास्त्र ने संगीत, नृत्य, अभिनय कलाओं को एक शास्त्रीय कला का रूप दिया। तो नाट्य शास्त्र ने एक प्लेटफॉर्म दे दिया कि इन सब चीजों के बारे में ही भी, भी जानकारी होनी चाहिए और साथ ही साथ लोगों की रुचि भी उस तरफ बढ़ा दी। फिर भी लोक कलाएं अपनी जड़ों से पूरी तरह जुड़ी रही। आज भी कलाओं की जड़ें लोक में ही हैं, चाहे चित्रकला हो, संगीत कला हो या फिर नृत्य कला हो। शास्त्रीय और लोक कलाओं के बीच कभी ना खत्म होने वाला संवाद ही इनकी ताकत है। अब क्या हुआ, कुछ कलाओं को तो शास्त्रीय रूप मिल गया, मतलब राष्ट्रीय एक मान्यता मिल गई, लेकिन कुछ कलाएं लोक कलाएं के रूप में प्रचलित हो गई, उस एरिया के बारे में प्रचलित हो गई।
अब क्या हुआ, शास्त्रीय कलाएं और लोक कलाएं अलग-अलग रही। कारण ये था कि लोक कलाएं उसी एरिया तक सीमित हो गई और शास्त्रीय कलाएं राष्ट्रव्यापी हो गई। तो ये अभी तक इन दोनों में मतभेद इसीलिए है क्योंकि इन कलाओं में भी बहुत ज्यादा भेद है। एक को राष्ट्रीय रूप प्राप्त हुआ और दूसरा उसी एरिया तक रह गया। तो अब जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो है चित्रकला। क्या है? चित्रकारी प्राचीन काल से, से हो रही है। अब चित्रकला जो पेंटिंग्स जिन्हें हम बोलते हैं वो जिस बारे में बात कर रहे हैं, जीवन का अभिन्न अंग रहा है। जब हमारे पास भाषा नहीं थी तब भी चित्रकारी थी और यही अभिव्यक्ति का माध्यम थी। प्रागैतिहासिक समय में अपने वातावरण, रहन सहन, भावों और विचारों को ही मनुष्य ने चित्रों के माध्यम से ही व्यक्त किया। तो चित्रकारी बहुत समय से पहले से थी। उस समय से जब मनुष्य की शुरुआत हुई, यानी कि प्राग ऐतिहासिक काल। अब ये प्राग ऐतिहासिक काल क्या होता है? यानी कि वो समय जिसका कुछ भी लिखित हमारे सामने इतिहास नहीं है। लिखित इतिहास तो बहुत बाद में मिला हमको, उससे पहले भी मनुष्य थे, तो वो जब तक हमें लिखित इतिहास नहीं मिलता उसके पहले का सारा काल प्रागैतिहासिक काल के रूप में जाना जाता है, यानी कि प्री हिस्टोरिकल एरिया, एरिया टाइप का जाना जाता है वो पूरा, सॉरी प्री, प्री हिस्टोरिकल एरा के रूप में हम जानते हैं उसको, तो वो बोला जाता है प्रागैतिहासिक काल। तो उस समय में लोगों के पास ज्यादा संसाधन नहीं थे, तो वो लोग क्या करते थे, साधन एकत्र करके दीवारों पर, गुफाओं में, पत्थरों पर ही चित्र बनाते हैं, जिसके उल्लेख हमें आज भी देखने को मिलते हैं अगर हम गुफाओं में देखें। सबसे प्राचीन चित्रों के नमूने शैल चित्रों को ही माना जाता है। सबसे प्राचीन नमूने शैल चित्र, यानी कि पत्थरों पर बने हुए चित्र, वो शैल चित्र कहलाते हैं। ये चट्टानों पर प्राकृतिक रंगों से बने हुए चित्र हैं, ये गुफाओं में मिलते हैं। मध्य प्रदेश में भीमबेटका की गुफाएं शैल चित्रों के लिए मानी जाती हैं। जैसे कि पता है आप लोगों को कि हमारा स्टूडियो भोपाल में है, भोपाल मध्य प्रदेश में। मैंने खुद भी भीमबेटका देखा है, तो वहां पर बने चित्र जो हैं बहुत हद तक संरक्षित हैं। आप देखेंगे उनको, इतने बढ़िया चित्र हैं, हाथी हो, नाचते हुए लोग हो, बहुत ही सुंदर ढंग से उन चित्रों को बनाया गया है। तो ये अभी तक प्राप्त सबसे प्राचीन चित्रों में से है, शैल चित्रों के रूप में है। इन चित्रों में जीवन की रोजमर्रा की गतिविधियां, शिकार, नृत्य, संगीत, जानवर, युद्ध, साज सज्जा सभी कुछ दिखाई पड़ता है। तो आप इन चित्रों में ये सारी चीजें देख पाएंगे। गुफाओं में कला सृजन की अति प्राचीन परंपरा रही है। एलोरा और अजंता की गुफाएं कलाकृतियों के लिए विख्यात हैं। तो जहां शैल चित्रों के लिए भीमबेटका फेमस है, वहां पे कलाकृतियों यानी कि स्कल्पचर्स बनाने के लिए एलोरा, अजंता एलोरा की गुफाएं फेमस हैं।
चौथी से छठी सदी के बीच गुप्त साम्राज्य कलाओं के लिए स्वर्ण युग रहा। तो क्या हुआ, चौथी से सदी के बीच में गुप्त काल था, उस समय जो कलाओं को है वो सबसे उत्कृष्ट रूप में उभरकर सामने आने का समय था। अजंता की गुफाएं इन्हीं दिनों में खोदी गईं। गुप्त काल के समय ही अजंता की गुफाओं का निर्माण किया गया था। उनकी दीवारों पर चित्र बनाए गए। बाघ और बादामी की गुफाएं भी इसी जमाने में हैं। अजंता की गुफाओं के चित्र इतने आकर्षक हैं कि वे आज तक के कलाकारों पर गहरा असर डालते हैं। ऐसा माना जाता है कि अजंता की दीवारों पर बने चित्रों को बौद्ध भिक्षुओं ने बनाया था। तो अजंता में जो गुफा, अजंता गुफा में जो चित्र बने हुए हैं वो माना जाता है कि जो बौद्ध भिक्षु वहां पर तपस्या के लिए आए थे उन्होंने वो चित्रों को बनाया है, मगर वो ऐसे बने हैं जैसे जीवंत हों। सातवीं आठवीं सदी में चट्टानों को काटकर एलोरा की गुफाएं बनाई गई। अब देखिए चौथी छठी सदी सदी में जो है अजंता की गुफाएं बनी और सातवीं छठी आठ सॉरी सातवीं और आठवीं सदी में एलोरा की गुफाएं बनाई गई। तो इनकी क्या हुआ, यहाँ चट्टानों को बनाया गया। ये कलाकृति क्यों बोली गई? अब गुफाएं क्या होती हैं, चट्टानों को खोद के बनाई जाती है, लेकिन यहां पर जो हुआ वो चट्टानों को ही पूरी तरह नक्काशीदार तरीके से उभार दिया गया। उसमें सबसे फेमस मंदिर है कैलाश मंदिर। क्या है इसकी सबसे बड़ी विशेषता है कि इन्हीं के बीच कैलाश का बहुत बड़ा मंदिर है। चट्टान को ऊपर से कुरेदते हुए पूरी तरह सजाते हुए पूरा एक मंदिर बनाया गया है। उसमें कोई जोड़ नहीं है, पूरी तरीके से नक्काशी का काम किया गया है। इस मानुषी कला सृजन को देखकर आश्चर्य होता है। मतलब कितना मुश्किल रहा होगा उस समय, कितनी मेहनत लगी होगी, कितनी एकाग्रता लगी होगी कि पत्थर को काट के एक मंदिर बनाया जाए। उन दिनों मनुष्य ने इसकी कल्पना कैसे की होगी और फिर उस कल्पना को साकार करने के लिए कितना परिश्रम किया होगा। लगभग इसी समय निर्मित एलिफेंटा की गुफाएं भी मिलती हैं। यहाँ त्रिमूर्ति की जबरदस्त मूर्ति है। दक्षिण भारत के महाबलीपुरम की विशाल मूर्ति कला और तंजौर की चित्रकला कला कौशल के अद्भुत उदाहरण है। तो इसी समय आपको एलिफेंटा की गुफाएं मिलेंगी, तंजौर में गुफाएं मिलेंगी, जो लगभग इसी सातवीं आठवीं सदी में बनी थी। हम जिसे लघुचित्र के नाम से जानते हैं, ये दो प्रकार के होते हैं। एक स्थायी जो कपड़ों, किताबों, लकड़ी या कागज पर किए जाते हैं।
इनमें आंध्र प्रदेश और छत्तीसगढ़ की कलमकारी, पंजाब की फुलकारी, महाराष्ट्र की वर्ली इत्यादि बहुत प्रसिद्ध रहे हैं। इनमें प्रयोग होने वाले सभी सामग्री प्राकृतिक होती है। तो जो लघु चित्र होते हैं, मतलब छोटे छोटे चित्र जो बनाए जाते हैं, ये किसी ना किसी चीज पे बनाए जाते हैं। कपड़ों पे बनाए जा सकते हैं, आपके क्या कहते हैं किताबों पे, लकड़ी पे या कागज पे, किसी भी तरीके से बनाए जा सकते हैं। और इन सब में जितना भी मटेरियल इस्तेमाल किया जाता है वो सभी प्राकृतिक रूप से प्राप्त होता है, अर्थात कलर हो, ब्रश हो, कुछ भी हो, वो प्रकृति द्वारा ही प्राप्त किया जाता है। इसमें पंजाब की फुलकारी है, आपकी छत्तीसगढ़ की कलमकारी है और महाराष्ट्र की वर्ली आदि आती है। इन चित्रों की विशेषता है इनकी विभिन्न प्रकार की शैलियां। वनों, गांवों के लोग अपनी अपनी पारंपरिक शैलियों में चित्रकारी करते हैं। राजस्थान के चित्तौड़गढ़ में कलाकार लकड़ी के मंदिरों पर चित्रकारी करते हैं। तो अब देखिए, हर एरिया का चित्रकार अपने तरह से चित्रकारी करेगा, ठीक है। लघु चित्र हैं, माना लघु चित्र हैं, तो लघु चित्र तो सभी के हैं और अलग-अलग एरिया में हो रहे हैं, तो सब हर एक एरिया में शैली अलग-अलग होती है। जैसे फुलकारी ज्योमेट्रिकल पैटर्न में होती है हमारी, कलमकारी बहुत का, बारीक काम होता है, तो ये हर एरिया में होता है। अब जैसे राजस्थान में मंदिरों पर लकड़ी के जो मंदिर बनते हैं उस पे जो कलाकारी की जाती है वो बिल्कुल अलग उकेर कर आएगी। इसे कियाड़ पेंटिंग, कियाड़ पेंटिंग बोला जाता है, जो लकड़ी पे की जाती है। इस चित्रकारी में चित्र के माध्यम से सांस्कृतिक और ऐतिहासिक कथाओं और अभि, को अभिव्यक्त किया जाता है। उड़ीसा के पटचित्र कथा में कवि जयदेव की गीत गोविंद को भी उकेरा है। अब सोचिए, जो उड़ीसा का पटचित्र बनाया गया उसमें गीत जयदेव का गीत गोविंद पूरा उकेर दिया गया, इतना बड़ा काव्य। इसमें कागज या पत्तों पर गहरे लाल, काले, नीले रंगों से उकेरा गया है। देखने की बात है कि गीत गोविंद में पदों को नृत्यक ओडिसी नृत्य के माध्यम से भी अभिव्यक्त करते हैं। सभी कलाएं एक दूसरे से जुड़ी हैं। तो जहां उसे चित्रों के माध्यम से जयदेव की गीत गोविंद उभारी गई, तो वहीं नर्तकों ने भी अपनी भाव भंगिमाओं से उन सभी को उकेर कर हमारे सामने रखा है। मिथिला की चित्रकारी में मधुबनी चित्रकला भी बहुत प्रसिद्ध है। तो बिहार की जैसे मधुबनी है, भाई मिथिला कहाँ है, बिहार में ही है, तो मधुबनी चित्रकारी वहां की बहुत फेमस है। आज भी कलाकार अपनी इस कला को जिंदा रखे हुए हैं। आज के राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में इन लघु लोक कलाओं को बहुत मांग है। तो जब किसी फेयर रा, राष्ट्रीय फेयर फेयर लगे या अंतर्राष्ट्रीय फेयर लगे, तो इस तरह के कलाकारों की बहुत मांग होती है वहां पर अपनी कला को प्रदर्शित करने के लिए।
अस्थायी कलाओं में कोहबर, कोहबर, ऐपण, अल्पना, रंगोली जैसी कल, कलाएं काफी प्रचलित हैं। अब देखिए अस्थायी कलाएं जो ज्यादा समय के लिए नहीं टिकती, जैसे हम लोग रंगोली बनाते हैं दो तीन दिन के लिए रुकेंगी, रुकेंगी फिर उसके बाद मिट जाती हैं, तो ये अस्थायी कलाएं होती हैं। इन कलाओं का संबंध शादी, त्योहार और उत्सवों से है। इन्हें क्षेत्रीय भाषाओं में अलग-अलग नाम से जाना जाता है। तो अब ये क्या अस्थायी है, जब कोई त्योहार होता है तो हम रंगोली बनाते हैं, ऐपन बनाते हैं, कोई उत्सव हुआ, शादी हुई, तब हम बनाते हैं। तो ये मतलब आपका ओकेजनली हम चीज बनाते हैं और ज्यादा देर दिन के लिए नहीं टिकता, इसलिए ये अस्थायी रूप में होता है। वास्तव में उत्तराखंड में जिसे ऐपण कहते हैं, अब देखिए एक ही चीज को अलग-अलग एरिया में क्या बोला जाएगा। उत्तराखंड में ऐपन बोलते हैं, उसे राजस्थान में मंडवा, गुजरात में सतिया, महाराष्ट्र में रंगोली, बिहार में ऐपन, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में चौक पूर्णा, दक्षिण में कोलम के नाम से जाना जाता है। ये सभी किसी विशेष मांगलिक अवसरों पर बनाए जाते हैं। मतलब एक ही चीज है मगर हर एरिया में अलग-अलग नाम से बोला जाता है और ये किसी ना किसी मांगलिक कार्य मतलब शुभ कार्य में ही बनाए जाते हैं। कलाओं का ये अद्भुत संसार हमारी संस्कृति की पहचान है। पर हम यह भी जानते हैं कि हिंदुस्तानी कला जितनी हिंदुस्तान में दिखाई पड़ती है, इससे कहीं अधिक उसके बाहर भी है। यह ध्यान देने की बात है कि यहाँ की कला अन्य देशों में किस प्रकार विकसित और सुरक्षित हुई। तो देखिए, ये सिर्फ हिंदुस्तान में नहीं है, ये हिंदुस्तान के बाहर भी है। तो अब ये अंतर्राष्ट्रीय तौर पर भी है, तो ये कैसे हमारे देश के बाहर भी विकसित हुई। जैसे आपको पता है कि हमारे देश पर बहुत से बाहरी आक्रमण हुए, तो उन्हीं के जरिए ये बाहर भी गई है। वास्तव में हिंदुस्तान के अंदर की ही हिंदुस्तानी कला को जानना उसकी आधी की कहानी को जानने के बराबर है। यानी कि आप अगर सिर्फ हिंदुस्तान में ही हिंदुस्तानी कला को जानना चाहेंगे तो इसका मतलब आपने उस कला की सिर्फ आधी कहानी को जाना है। उसे पूरी तौर पर समझने के लिए हमें बौद्ध धर्म के साथ साथ मध्य एशिया, चीन और जापान तक जाना चाहिए। तिब्बत और बर्मा और श्याम से फैलकर नए रूप धारण करते हुए, नए सौंदर्य पेश करते हुए हमें इसे देखना चाहिए। हमें कंबोडिया और जावा में इसके शानदार और बेमिसाल कारनामों को देखना चाहिए। तो ये जितने भी एशियाई देश हैं उन सभी में bhartiya kalaye बहुत ही विस्तृत रूप से फैली हुई हैं। चाहे जावा हो, कंबोडिया हो, बर्मा हो, चीन हो, जापान हो, सभी जगह आप भारतीय कलाओं को बहुत ही अच्छे रूप में देखेंगे।
यह सच है कि भारतीय कलाओं का विस्तार विश्व के अन्य भूभागों में भी हुआ, लेकिन उन कलाकृतियों के सृजन में क्षेत्रीय विशेषताएं हैं। गांधार शैली में बनी बुद्ध प्रतिमा और तिब्बत की शैली में बनी बुद्ध प्रतिमा में अपनी अपनी क्षेत्रीय पहचान स्पष्ट है। अब आप अगर इस चीज को गांधार से और क्या कहते हैं तिब्बत से नहीं समझ पाएंगे तो जो गांधार है वो प्रेजेंट अफगानिस्तान है, वहां पे अगर बुद्ध मूर्ति बनती है तो वहां की अलग चीज है, लेकिन तिब्बत में जब बनती है तो वो अलग तरीके से होती है। तो दोनों ही तरीके से आप देखेंगे बुद्ध प्रतिमा तो बन रही है, लेकिन अलग-अलग तरीके अलग-अलग स्वरूप में, क्योंकि ये निकली कला जरूर भारत से, लेकिन अलग-अलग जगहों में जाकर ये अलग-अलग तरीके से फैल गई है। अब आता है हमारे पास संगीत कला, मतलब अभी तक हम चित्रकला पढ़ते आए, अब संगीत कला के अंतर्गत हम क्या देखेंगे अपनी भारतीय कलाओं में। भारत के प्राचीनतम संगीत का वर्णन वैदिक काल में मिलता है। वैदिक काल मतलब आपका प्रागैतिहासिक काल से थोड़ा सा और आगे जब आप आएंगे तब वो वैदिक काल शुरू होता है। विद्वान लगभग 5000 ईस्वी वर्ष पूर्व के समय से वैदिक काल मानते हैं। अब देखिए आपको समय बता दिया, लगभग 5000 ईस्वी पूर्व से। इस समय दो प्रकार के संगीत का उल्लेख मिलता है, एक मार्गी तथा दूसरा देशी। पहला है मार्गी और दूसरा है देसी, ये दो तरीके के संगीत मिलते हैं। मार्गी संगीत धार्मिक समारोहों से जुड़ा हुआ है। मार्गी संगीत कहाँ? जो धार्मिक समारोह होते हैं, धर्म से रिलेटेड जो संस्कार होते हैं उनसे जुड़ा रहता है और नियम और अनुशासन से बंधा है। तो उसके कुछ नियम हैं और अनुशासन है जिन्हें फॉलो करना ही होता है। देसी लोक से जुड़ा है। देसी मतलब जो लोग होते हैं नॉर्मल, कोई भी सभा चल रही, कुछ भी भाई गाना शुरू कर दिया। अब जैसे होता है संगीत, शादी ब्याह है उसके बीच में उन्होंने गाना शुरू कर दिया। कोई भी मान लीजिए संगीत हल्दी हो रही है, हल्दी में गाना शुरू कर दिया। उपनयन संस्कार होता है उसमें गाना शुरू कर दिया। बच्चे का मुंडन है यानी उसमें शुरू कर दिया। कंछेदन है शुरू, तो वो लोक संगीत के रूप में उभरता है। लोक रुचि के अनुसार यह समूह में ही गाया जाता है, मतलब काफी लोग मिलके गाते हैं। सामवेद में गाने के जो निर्देश दिए गए हैं उससे यह पता चलता है कि वैदिक महर्षियों के पूजा और मंत्रोच्चारण के तरीकों को ही साम कहते हैं। तो हमारे वेद हैं, ऋग्वेद, सामवेद, उसी में सामवेद में जो है आपको मंत्र, जो संगीत है उनके कुछ नियम मिलते हैं कि इन नियमों के तहत ही आप गाना गाएंगे। तो ये सभी इसीलिए आपको उसको बोला गया साम संगीत, सामरिक सामवेद में, इसलिए इसको साम संगीत के अंदर लेके आया गया। हमारे यहाँ आगे चलकर संगीत का जो विकास हुआ इसकी जानकारी बहुत नहीं मिलती।
उसका कारण यह भी है कि हम भारतीय दस्तावेजीकरण नहीं करते थे। तो आगे चल के हमें क्या हुआ, संगीत की ज्यादा जानकारी नहीं मिल रही है, क्योंकि हम इन सब चीजों को दस्तावेज यानी कागजों पर, अब जैसे आजकल डिजिटल है, हमने भैया फोटो फोटो खींच ली, पिक्चर बना लिया, हो गया, लेकिन पहले तो ऐसा नहीं था। तो पहले हर चीज को हमें कागज में लिखना पड़ता था और लोग, भारतीय लोगों में ये दस्तावेजीकरण का ज्यादा प्रचलन नहीं था। अन्य कलाओं की तरह संगीत का वर्णन भी भरत मुनि के नाट्यशास्त्र में ही सबसे प्रामाणिक ढंग से मिलता है। तो जैसे कि चित्रकला का प्रामाणिक जो ढंग हमें नाट्यशास्त्र, भरत मुनि के नाट्यशास्त्र में मिला, उसी तरह संगीत का भी प्रामाणिक यानी कि लिखित रूप में प्रमाण उपस्थित हमें नाट्यशास्त्र में ही सबसे पहले मिला है। आज के शास्त्रीय संगीत से बहुत अलग नहीं है, मतलब जो ये संगीत हम आज शास्त्रीय संगीत कर रहे हैं और न भरत मुनि के नाट्यशास्त्र में जो संगीत मिला है, इन दोनों में ज्यादा फर्क नहीं है। अगर आपने वीणा का दक्षिण भारतीय संगीतज्ञ को सुना हो तो अंदाजा लगा सकते हैं कि आज से हजार साल पहले का संगीत कैसा रहा होगा। अगर कोई व्यक्ति वीणा, वीणा के ऊपर संगीत दे रहा है तो जब आप उसको सुनेंगे तो आप जानेंगे कि आज से हजार साल पहले संगीत कैसे हुआ करता था, क्योंकि लोग नाक से गाते थे। नाक से अब गाने का क्या कारण था? संगीत, शास्त्रीय संगीत आप मोस्टली दें, नाक से गाने का कारण ये था कि वीणा जैसे जो वाद्य यंत्र हैं उनके साथ उन्हें सुर मिलाना पड़ता था, तो वो बहुत धीमा सुर के साथ हमें शुरू करना पड़ता था, इसलिए उसे नाक से ज्यादा गाया जाता था। और यह उसके कितना करीब था। भारतीय संगीत सुर, ताल, राग और काल से संबद्ध है, यानी कि भारतीय संगीत जो जिस काल से गुजरा हमेशा उससे संबंध बनाते हुए, सुधरते हुए, बदलावों के साथ आगे बढ़ता रहा। भिन्न भिन्न समय के अनुसार राग भी अलग अलग हैं। जैसे अब राग, अब हम जैसे राग है हर समय युग के साथ अगर बदला तो हर पहर के साथ भी बदला। सुबह के समय अलग है, दोपहर के समय अलग है, शाम को अलग है, रात को अलग है। अलग अलग पहर में जो गाने गाए, राग गाए जा रहे हैं, उनके नाम देखिए क्या है। जैसे ब्रह्म मुहूर्त में भैरव गाया जाता है, मतलब एकदम सुबह भैरव गीत होता है। मेघ राग का संबंध सुबह से है, यानी कि आप उषा के समय, ब्रह्म मुहूर्त मतलब उषा का जो समय होता है उस समय भैरव गाया जाता है। प्रातः काल में मेघराग गाया जाता है। दीपक और श्रीराग का संबंध दोपहर से है। कौशिक और हिंडोला रात में गाए जाते हैं। तो इस तरह क्या है कि हर राग हर पहर के हिसाब से डिसाइडेड है कि इस समय ये राग गाया जाएगा। तो इस तरीके से क्या हुआ, संगीत नियमों में बंधा।
अगर आपने भारतीय पारंपरिक वाद्य यंत्रों को ध्यान से सुना और देखा होगा तो आपका ध्यान इस ओर गया होगा कि भारतीय संगीतज्ञ किसी भी वस्तु से संगीत निकाल सकते हैं। यानी कि आप भारतीय वाद्य यंत्र देखेंगे, जैसे कि वीणा हो, आपका नाम है वीणा, जल तरंग, दो तार, बांसुरी, ये सब क्या है? बस सिंपल सा है, लेकिन इसमें संगीत कितना मधुर निकलता है। ये सभी वाद्य यंत्र बहुत ही सिंपल तरीके से बनाए जाते हैं, लेकिन इनमें से धुन बहुत सुंदर लगती है। तो ये भारतीय कला की ही then है। वीणा, जल तरंग, दो तारा और बांसुरी सुनकर आप इस बात को समझ सकते हैं। इन सब में प्रयोग किए जाने वाली चीजें हमारे आसपास के रोजमर्रा में प्रयोग होने वाली हैं। इस अद्भुत विशेषता के कारण यहाँ की कला सबसे अलग है। यह सहजता और प्रकृति से जुड़ाव भारतीय कला की विशेषता है। तो जो ये वाद्य यंत्र हमने देखे, ये भारत की विशेषता है, क्योंकि इनमें जो चीजें इस्तेमाल हुई ये हमारी रोजमर्रा इस्तेमाल होने वाली चीजों पे। अब जैसे जल तरंग ले लीजिए, कांच के कटोरे लिए अलग-अलग साइज के, उसमें पानी भर दिया और हर कटोरे पे अगर हम जो है एक डंडी से करते, डंडी से अगर हम उसमें प्रहार करें, मतलब एक हल्की सी चोट दें, तो क्या होगा, उसमें अलग-अलग धुन निकलती है। अब कटोरों के साइज और उसमें पानी भरे होने की वजह से उसका सुर अलग-अलग निकल रहा है। तो ये एक अलग खोज थी। तो ये सभी भारतीय, भारतीयों द्वारा ही की गई। हमारे यहाँ वाद्य, हमारे यहाँ का मुख्य वाद्य वीणा ही है। क्या आपने कभी सोचा है कि हमारी पुरानी फिल्मों के गायक गायिका नाक से क्यों गाते थे? मुख्य यंत्र तो गायक गायिका, अब आप पीछे आप जाइए, सुरैया को लीजिए, नरगिस को लीजिए, तो ये सभी क्या है, नाक से गाते थे। अब इसका क्या कारण है कि क्यों गाते थे? आज से 2000 पहले भी गायक नाक से गाना पसंद करते थे। इसका उल्लेख भरत के नाट्य शास्त्र में मिलता है। संभवतः यह मुख्य वाद्य वीणा के सुरों तक पहुंचने की कोशिश का प्रभाव था। मतलब जैसे अभी हमने आपको बताया कि नाक से गाने का कारण यह था कि वीणा के साथ अपने सुर को मिलाना, इसलिए वो लोग नाक से गाते थे। तो नाट्य शास्त्र, भरत मुनि का जो नाट्य शास्त्र है उसमें भी ये उल्लेख मिलता है कि जो गायक हैं वो नाक से गाया करते थे। ध्यान देने की बात है कि यह उत्सव और उल्लास भरा संगीत भी धीरे-धीरे नियमों में बंध गया। तो भाई पहले से संगीत जो चला आ रहा था लोगों ने अपने मजे के लिए किया, लेकिन धीरे-धीरे जैसे जैसे समय बदला ये सभी संगीत धीरे-धीरे नियमों में बंधता चला गया। नियमों में बंधा तभी तो उसमें इतना सुधार हुआ। इसका भी शास्त्र लिखा गया और बाद में चलकर यह शास्त्रीय परंपरा में शुरू हुआ। नियमों में बंधा, शास्त्र में बंधा और जा सीधे आके किसमें आ गया, शास्त्रीय संगीत के रूप में हमारे सामने प्रस्तुत हो गया।
संगीत भी लोक से जुड़ा हुआ है। लोक मतलब अब संगीत कैसे डेवलप होगा? क्षेत्रीय लोग जो होते हैं उन्हीं के द्वारा तो पैदा किया जाएगा। उन्होंने अपनी रुचि के अनुसार गाना शुरू किया, धीरे धीरे उसने शास्त्रीय रूप ले लिया। इसमें संस्कार गीत और ऋतु गीत भी खूब लिखे गए, यानी कि कोई भी संस्कार हो रहा है, जैसे हमने अभी आपको बताया कि विवाह संस्कार हो रहा है, उपनयन संस्कार हो रहा है, छेदन संस्कार हो रहा है, कुछ भी हो रहा है, तो उन संस्कारों पे गाए जाने वाले गीत हो या फिर ऋतु गीत यानी कि मौसम के बदलाव पर गाए जाने वाले गीत हो, तो ये सभी अब जैसे कि बादलों के लिए होते हैं या बारिश नहीं हो रही है तो काले काले मेघा काले मेघा पानी दे गुड़धानी दे, तो ये भी एक गीत के रूप में प्रचलित हुआ। तो ये क्या हुआ, ये लोक गीत के रूप में प्रचलित हुआ, तभी तो वो आगे चलकर ऋतु गीत के रूप में आया। तो इसी तरह बा, बादल बरसे बरखा बरसे, ये लोकगीत के रूप में विकसित हुआ और आगे चल के शास्त्रीय संगीत के रूप में उपलब्ध हुआ। आपने गिरिजा देवी की आवाज में मिर्जापुर की कजरी जरूर सुनी होगी। तो मिर्जापुर में जो कजरी गाई जाती है वो किसकी आवाज में? गिरिजा देवी की आवाज में। जैसे कि आपने एक चैप्टर पढ़ा था, याद होगा आपको क्लास टेंथ में आप लोगों ने एक चैप्टर पढ़ा था, वो था एही ठैया झूलनी है रामा हेरानी ओ रामा। तो वो क्या था? वो एक कजरी गीत था। उसको लो, लोकगीत के रूप में पहले मान्यता मिली थी, पहले वो लोकगीत था, फिर धीरे धीरे वो क्षेत्रीय संगीत में आया और क्षेत्रीय संगीत से आज वो धीरे धीरे शास्त्रीय संगीत की कैटेगरी में भी आ जाएगा। तो ये जो कजरी आया, ये क्या हुआ, हमारा क्षेत्रीय संगीत के रूप में उभरा था। बच्चे के जन्म पर उत्तर प्रदेश में सोहर और विवाह के गीत सुने जाते हैं, सोहर गाए जाते हैं बच्चे के गीत में भी और विवाह में भी गाए जाते हैं। हर एक वस्तु का स्वागत गीतों से किया जाता है। बंगाल में वर्षा मंगल, वसंतोत्सव, ग्रीष्मोत्सव गीतों के बिना कहां संभव है। तो आप सभी जगह देखेंगे, कोई भी ऋतु हो, कुछ भी हो, हर हाल में कोई ना कोई गीतों के साथ उसका स्वागत किया जाता है। ये हमारे देश का प्रचलन है। तो इस तरीके से हमने इस आपको इस पाठ में बताया कि हमारे देश में प्रचलित चित्रकला और साथ में ही संगीत कला के बारे में किस तरीके से हमारे देश में विभिन्न विभिन्न तरीके की संस्कृतियों के साथ कितनी विभिन्न विभिन्न तरीके की कलाएं हैं। तो ये पाठ हम यही खत्म करते हैं। इसके प्रश्न उत्तर हम अपने नेक्स्ट वीडियो में लेकर आएंगे। Thank you, bye bye.